हेलो बच्चों, कैसे हो? ओके, अब अपने ग्रुप टू के दो पेपर रखिए। स्पेशली जो बच्चे अभी दो ग्रुप दे चुके हैं, दे रहे हैं, थक चुके होंगे ना अभी, अभी तक अपने पांच पेपर हो चुके होंगे। और आज का आई होप आज सबका ईसीएल पेपर अच्छा रहेगा। और स्पेशली जो बच्चे ओनली ग्रुप टू दे रहे, आपके तो जन्नत की बात है, क्योंकि आईएलजीएल बहुत आसान था, राइट। आई होप बच्चों आप आईएलजीएल बहुत अच्छा स्कोर कर चुके होंगे आप लोग। बस अपने को अकाउंट और सिक्योरिटीज में एक थोड़ा सा अच्छा हमें स्कोर करना है, जिससे अपना ग्रुप टू आराम से क्लियर हो जाएगा। अब सबसे मेन तकलीफ क्या है कि सर बहुत दिन हो चुके, इतने सर हम लड़ रहे सर, हम लोग पढ़ाई चल रही है, पढ़ाई चल रही है सर, नींद नहीं हो रही सर, कुछ लोग हेल्थ भी खराब हो रहेंगी। बस यार लास्ट के दो दिन बच्चे हिम्मत मत हारिए, लास्ट के दो दिन और समझ लीजिए आप एग्जीक्यूटिव क्लियर हो और आप बहुत आराम से CS फाइनल में एंटर कर जाओगे। बस लास्ट के दो दिन अपने हिम्मत नहीं हारनी। अब मेन मुद्दे पे आते हैं। बस एक दिन है अभी हमारे पास, आज शाम के छह से लेकर कल दोपहर के दो बजे तक, दो बोले फिर एक बोलो, इतने कम समय में अकाउंट ऑडिट को रिवाइज कैसे किया जाए। बहुत लोग टेंशन में होंगे कि सर थ्योरी पढ़ना चाहिए, प्रैक्टिकल पढ़ना चाहिए, सर एंट्री पढ़नी चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए। तो सबसे पहले मेरा एडवाइस ये होगा, टाइम कम है बच्चों, प्लीज और प्लीज लास्ट मोमेंट के लिए ऐसा कोई भी चैप्टर मत कीजिए जो आपने अब तक कभी नहीं पढ़ा होगा, क्योंकि बच्चे देखो लास्ट मोमेंट के लिए नई बातें पढ़ना कभी भी डेंजरस होगा आपके लिए। जो आपने किया उस पर भरोसा रखिए। अब देखो आपको एग्जाम के लिए भी revision जो करना है ये डिपेंड करेगा आपके पेपर स्ट्रेटजी डिपेंड करेगा। तो समझ चलना, अपना जो पेपर है विथ ऑप्शन पेपर 120 मार्क आएगा, यस। अब इस 120 में से भरोसा मानिए ऑडिट की थ्योरी और अकाउंट की थ्योरी मिला के ऑलमोस्ट 50 से लेकर 60 मार्क का थ्योरी आएगा बच्चों, और बाकी रिमेनिंग 60 मार्क का प्रैक्टिकल आएगा। तो समझ चलना जितना प्रैक्टिकल इंपॉर्टेंट है उतना थ्योरी ही इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज अपने को इस एक दिन में थ्योरी अच्छी खासी हमें रिवाइज करनी है। तो मैं सबसे पहले मुद्दे पे आता हूं, थ्योरी में क्या पढ़ना चाहिए। यार अभी कंफ्यूजन होगा सर थ्योरी में ये पढ़ना है वो पढ़ना, बहुत चीजें हैं, क्या पढ़ना चाहिए। तो सुनिए, आज अगर आप जब घर जाओगे, घर जाने के बाद सबसे पहले आप स्टार्ट करो फ्रॉम द प्रैक्टिकल। हो सके तो जो छोटे टॉपिक्स है जैसे प्रॉफिट बाय इनकॉर्पोरेशन बोलिए या फिर इकोनॉमिक वैल्यू बोलिए, राइट ना, या फाइनल अकाउंट का जो छोटा सा पार्ट है मैनेज एडमिनिस्ट्रेशन बोलिए, जो स्मॉल स्मॉल टॉपिक है जिनको पढ़ने से आपके दिमाग में इतना टेंशन नहीं आएगा, जैसे अंडर राइटिंग। ये स्मॉल स्मॉल टॉपिक आपको फटाफट घर जाने के बाद दो घंटे में रिवाइज करने। तो फर्स्ट टू आवर्स में हमें रिवाइज क्या करना है, underwriting, value added statement, profit prior to incorporation, okay, liquidation. ये सिंपल टॉपिक रिवाइज करना है, फटाफट रिवाइज करना है, राइट ना। अगर आपको लिक्विडेशन रिवाइज करना है तो प्लीज आपको यहां पे फाइनल स्टेटमेंट और B list contributors, final statement और बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटर्स अच्छे से रिवाइज आपको करना है प्लीज, ओके।
ये एक बार ये हो गया बच्चों। फिर उसके बाद रात को सोने से पहले कम से कम अपने को तीन घंटा में थ्योरी पढ़नी। थ्योरी में सबसे पहले ऑडिट के जो फर्स्ट तो तीन टॉपिक है, auditing concept, types of audit, ये पहले दो टॉपिक है, और लास्ट का जो टॉपिक है ऑडिट एंगेजमेंट, ये थ्योरी के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको रिवाइज करना है। तो इनिशियली प्रैक्टिकल के स्मॉल टॉपिक, यस, उसके बाद थ्योरी में ऑडिट के तीन टॉपिक, राइट। उसके बाद अगर टाइम मिलता है तो रात को सोने से पहले आपको अकाउंट के मॉड्यूल में हर चैप्टर के पीछे जो समरी दी है उसको पढ़ लीजिए। एक तो समरी दी पड़ी है, या फिर बच्चों उसके अलावा मैंने आपको कॉस्टिंग की तरह अकाउंट के हैंडबुक मैंने बनाया, आप उस हैंडबुक में से भी थ्योरी आप पढ़ सकते हो, पर अच्छा मैंने हैंडबुक बनाया, उसमें अकाउंट में हर चैप्टर की थ्योरी प्लस ऑलमोस्ट मतलब पता है कि उसमें से हर चैप्टर के एंट्रीज और फॉरवर्ड्स में दिए, आप उसको भी रेफर कर रहे हो फॉर द थ्योरी। अब हम मुद्दे पे आते हैं प्रैक्टिकल पोर्शन के ऊपर कि सर एग्जाम के लिए कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट है। देखो यार, वैसे तो मैं आपको कोई कमिट नहीं कर सकता कि इसी चैप्टर में से क्वेश्चन आएगा, बट बच्चों मैं इतना आपको एक बोल सकता हूं कि एग्जाम के बेटा पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ चैप्टर के ऊपर जो हमेशा क्वेश्चन आता है, जैसे liquidation, consolidation, final account. Final account में से आपको अच्छे से पढ़ के जाना है मैनेजरियल रेम्यूनरेशन, क्योंकि पिछले अगर चार से अगर आप पांच अटेम्प्ट देखेंगे रेम्यूनरेशन पार्ट के ऊपर फिक्स क्वेश्चन आ रहा है, अच्छे से कीजिए बेटा। अमालगमेशन के एंट्री प्रॉपर कीजिए, साथ में डिबेंचर चैप्टर, डिबेंचर एक इकलौता ऐसा चैप्टर है जिसपे नॉर्मली हर एग्जाम में दो क्वेश्चन आते हैं, तो प्लीज डिबेंचर को ध्यान से पढ़ना है। और लिक्विडेशन में मैंने अभी बताया था आपको पढ़ के जाना है फाइनल स्टेटमेंट और बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटेड। स्टेटमेंट ऑफ भी आ सकता है बट उसके चांसेस बहुत ही कम है। ये लास्ट की दो बातें अच्छे से कीजिए।